Jharkhand में 24 दिसंबर 2020 से लगी सरकारी कर्मियों के Promotion पर रोक को हटा दी गई है। इसके साथ अब सत्तावन हजार से अधिक पदों पर Promotion का रास्ता भी साफ हो गया है। राज्य सरकार के निर्देश पर कार्मिक विभाग ने कुछ शर्तों के साथ Promotion पर लगी रोक को हटा दिया है। बता दें कि झारखंड विधानसभा में उठाए गए प्रश्न के आलोक में विधानसभा द्वारा एक विशेष समिति का गठन किया गया था एवं आलोच्य मामले की जांच की गई थी, जिस क्रम में राज्य सरकार द्वारा विभागीय पत्र के माध्यम से तत्काल प्रभाव से पदोन्नति की प्रक्रिया स्थगित की गई थी। उस वक्त यह बात सामने आई थी कि राज्यकर्मियों की पदोन्नति में अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति के वरीय सरकारी सेवकों को पदोन्नति से वंचित कर सामान्य वर्ग के कनीय कर्मियों को भी पदोन्नति दी जाएगी। इसी के बाद विभाग ने जांच कराई थी, जिसके बाद करीब डेढ़ साल से राज्य में पदोन्नति बाधित थी। बता दें कि इस बीच सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद राज्य के सरकारी कार्यालयों में एससी एसटी अधिकारियों व कर्मियों प्रतिनिधित्व का आंकड़ा जुटने के लिए Promotion पर रोक विगत डेढ़ साल पहले लगाई गई थी। इस रोक की वजह से विभिन्न विभागों के विभिन्न पदों पर कार्यरत अधिकारियों व कर्मियों की पदोन्नति भी रुक गई थी। कई अधिकारी व कर्मचारी उच्च पदों पर पदोन्नति पाए बगैर ही रिटायर हो गए। राज्य सरकार ने इस बीच अपर मुख्य सचिव एटीआईएल खियांगते की अध्यक्षता में एक कमेटी भी गठित की थी। इस कमेटी को सरकारी कार्यालयों में एससी एसटी के प्रतिनिधित्व का आंकड़ा जुटाने को कहा गया था। विगत 8 अक्टूबर को ही कमेटी ने अपनी रिपोर्ट सरकार को दे दी है। इसके बाद विभाग ने रिपोर्ट के आधार पर एक विधेयक लाया है और इसमें परिणामी वरीयता के आधार पर एससी एसटी को पदोन्नति देने की बात भी कही है। News Wing की ब्यूरो रिपोर्ट।